अभ्यास 25 नियम 106 से 108 व्याकरण, शब्दकोश 600 प्लस 25 बराबर 625 इसके नीचे लकीर है सखी, मित्र, शाटिका, साड़ी, तार स्वरेण, उच्च स्वर से। तीन, कोष्ठक में ख, इसके नीचे लकीर है ब्रू, बोलना। कोष्ठक में ग, इसके नीचे लकीर है उच्च है एक ऊपर, दो ऊँचा, तीन ऊँचे स्वर से। नीचे है, एक नीचे, दो नीचा, तीन धीरे स्वर से। दो, कोष्ठक में घ, इसके नीचे लकीर है सुंदरम, सुंदर। समीचीनम, सुंदर अच्छा। शोभनम, सुंदर। मधुरम, मीठा। शीतलम, ठंडा। उष्णम, गर्म। कोमलम, कोमल। तीक्ष्णम, तेज, तीखा। स्वकीय अपना, परकीय पराया, त्वदीय तेरा, मदीय मेरा, भवदीय आपका। तदीय उसका, श्वेतः एक सफ़ेद और दो स्वच्छ, हरितः हरा, नीलः नीला, पीतः पीला, रक्तः लाल, कृष्णः काला। बीस। व्याकरण, सखी, ब्रू, स्वादिगण, गुण, वृद्धि, संप्रसारण, सुलोप संधि। एक, सखी शब्द के पूरे रूप स्मरण करो। देखो शब्द संख्या तीन। दो, ब्रू धातु के उभयपद के दसों लकारों के पूरे रूप स्मरण करो। देखो धातु अट्ठाईस। लृट में ब्रू को वच हो जाता है, अतः वक्षति वक्षतः आदि रूप बनेंगे। नियम 106 ये नियम बहुत महत्वपूर्ण है। इस नियम के आगे स्टार का चिन्ह बना है। दीर्घ, गुण, वृद्धि, संप्रसारण आदि के लिए ये विवरण पत्र ठीक से स्मरण कर ले। यहाँ मूल स्वर दिए गए हैं। उनके स्थान पर गुण, वृद्धि आदि कहने पर ऊपर के मूल स्वर के नीचे गुण आदि के सामने जो स्वर आदि दिए गए हैं, वही होंगे। आगे जहाँ भी गुण, वृद्धि संप्रसारण आदि कहा जाए, वहाँ इस सारणी के अनुसार कार्य करें। रिक्त स्थानों पर वो कार्य नहीं होता। एक स्वर, अ, आ, इ, ई, उ, ओ, रि, री, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। दो दीर्घ, अ, आ में आ, इ, ई में ई, उ ऊ में ऊ और रि री में री। री, ए, आई, ओ, औ में रिक्त स्थान है। तीन गुण, अ, आ के लिए अ, इ, ई के लिए ए, उ ऊ के लिए ओ, रि री के लिए अर, र के नीचे हलंत, लरी के लिए अल, ल के नीचे हलंत, ए के लिए ए, आई के लिए रिक्त स्थान, ओ के लिए ओ, औ के लिए रिक्त स्थान। चार वृद्धि, अ, आ के लिए आ, इ, ई के लिए ए, उ ऊ के लिए औ, रि री के लिए आर, र के नीचे हलंत, लिरी के लिए आल, ल के नीचे हलंत, ए के लिए आई, आई के लिए भी आई, ओ के लिए औ और औ के लिए भी औ। पाँच यण संधि, अ आ की जगह रिक्त स्थान है, इ ई के लिए य हलंत के साथ, उ ऊ के लिए व हलंत के साथ, रि री के लिए र हलंत के साथ, लरी के लिए ल हलंत के साथ, ए आई ओ औ में रिक्त स्थान है। छह अयादि संधि, अ आ के लिए रिक्त स्थान, इ ई के लिए रिक्त स्थान, ओ ऊ के लिए रिक्त स्थान, रि री के लिए रिक्त स्थान, लरी के लिए रिक्त स्थान, ए के लिए आय हलंत के साथ, ऐ के लिए आय हलंत के साथ, ओ के लिए अव हलंत के साथ और औ के लिए आव हलंत के साथ। सात संप्रसारण, य को इ, व को उ, र को रि, ल को री, यण संधि का उल्टा कार्य। नियम 107, ये नियम भी महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके आगे स्टार का चिन्ह बना है। स्वादिगण, स्वादिभ्यः श्नुः। स्वादिगण की धातुओं की विशेषता यह है कि धातु और प्रत्यय के बीच में नु विकरण लगता है। धातु को गुण नहीं होता, नु को परस्मय एक वचन में गुण होता है। देखिए अभ्यास सैतालीस से उनचास। और नियम 108, ये नियम भी महत्वपूर्ण है, इसके आगे भी स्टार का चिन्ह लगा है। एतत्तोः सुलोपो, एषः और सह के स अर्थात विसर्ग का लोप हो जाता है। बाद में कोई व्यंजन हो तो, बाद में अ हो तो ओ के साथ दीर्घ मात्रा आता है। नियम निन्यानवे। अन्य कोई स्वर हो तो भी विसर्ग का लोप हो जाता है। नियम 105, सह प्लस करोति बराबर स करोति, इसी प्रकार स पठति, स लिखति, एष करोति। पृष्ठ इक्यावन।
सखी शब्द ब्रू धातु स्वादिगण सुलोप संधि। अभ्यास 25 एक, उदाहरण वाक्य। एक, स मदीयः त्वदीयश्च सखा अस्ति। दो, स्वकीयं सखायं पश्य। तीन, स्वकीयस्य सख्युः सुन्दरं मुखं पश्य। चार, सख्यौ विश्वासं कुरु। पाँच, सशोभनं मधुरं च ब्रवीति। ब्रवीतु, ब्रूयात्, अब्रवीत्, वक्ष्यति वा। छ अहम् उच्चैः तारस्वरेण च ब्रवीमि, अब्रवं वक्ष्यामि वा। सात, त्वं शनैः नीचैः वा ब्रवीषि, अब्रवीः वक्ष्यसि वा। आठ, सधर्मं ब्रूयात्। नौ, अहं सत्यं ब्रवीमि, त्वमपि सत्यं ब्रूहि। दस, स्वकीयं श्वेतं वस्त्रमानय, परकीयां रक्तां शाटिकां न आनय। ग्यारह, त्वदीयमेतत् कृष्णं पुस्तकं, मदीयमेतत् पीतं वस्त्रं, तदीयमिदं नीलं पुष्पं, भवदीयमिदं हरितं वस्त्रम्। बारह, उष्णं शीतलं च जलमानय। और तेरह, कोमलं मधुरं च ब्रूहि न तु तीक्ष्णम्। दो, संस्कृत बनाओ। क, एक, वह उसका मित्र है। दो, अपने मित्र को यहाँ साथ लाइए। तीन, उसके मित्र को धन दो। चार, मेरे मित्र का यह कार्य कर दो। क्री। पाँच, पराये मित्र पर विश्वास न करो। छह, उस मनुष्य का वस्त्र श्वेत है। सात, किस कन्या की साड़ी हरी है और किसकी लाल? आठ, उसके नीले वस्त्र को लाओ। नौ, मेरे पीले वस्त्र को न ले जाओ। दस, अग्नि उष्ण होती है और जल शीतल। ग्यारह, फूल कोमल और सुंदर हैं। बारह, फल मीठा और अच्छा है। ख, ब्रू धातु। तेरह, देव ऊँचे स्वर से बोलता है। चौदह, मैं धीरे बोलता हूँ। पंद्रह, तू तीखा बोलता है। सोलह, कृष्ण बोले। सत्रह, तू बोल। अठारह, मैं बोलूँ। उन्नीस, वह बोला। बीस, तू बोला। इक्कीस, मैं बोला। बाईस, वह बोलेगा। तेईस, तू बोलेगा। चौबीस, मैं बोलूँगा।
तीन, अशुद्ध वाक्य एक, तदीयम सखायम धनम वितर। शुद्ध वाक्य, तदीयाय सख्ये धनम वितर। नियम तैतीस और चौंतीस। अशुद्ध वाक्य दो, कस्य कन्यायाः शाटिका हरितम। शुद्ध वाक्य है, कस्याः कन्यायाः शाटिका हरिता। नियम तैतीस। अशुद्ध वाक्य तीन, त्वम ब्रवसि अब्रवः ब्रव। शुद्ध वाक्य है, त्वम ब्रवीषि अब्रवीवि ब्रूहि। नियम धातुरूप। अशुद्ध वाक्य चार, स ब्रूष्यति अब्रवत ब्रवेत। शुद्ध वाक्य है, स वक्ष्यति अब्रवीत ब्रूयात। नियम धातुरूप। चार, अभ्यास क, दो ख को बहुवचन बनाओ। ख, सखी शब्द के पूरे रूप लिखो। ग, ब्रू धातु परस्मय पद के दसों लकारों के पूरे रूप लिखो। घ, स्वादिगण की विशेषताएँ बताओ। अंग, किन स्वरों को दीर्घ गुण और वृद्धि करने पर क्या होता है बताओ। और च, संप्रसारण कहने से किसके स्थान पर क्या होगा बताओ। पाँच, वाक्य बनाओ। शोभनम, कोमलम, त्वदीयम, भवदीयः, मदीयः, तदीया, श्वेतम, रक्ता, ब्रवीति, ब्रवीमि, ब्रवीतु, ब्रूहि, वक्ष्यति, अब्रवीत, अब्रवम, ब्रूयात, तार स्वेरण। छे, संधि करो। सह प्लस गच्छति, सह प्लस पठति, सह प्लस ब्रवीति, एषः प्लस हसति, एषः प्लस वदति, और सात संधि विच्छेद करो, स हरिः, स शिवः, स रुद्रः, स करोति, एष गच्छति, एष रामः। अभ्यास 25 समाप्त। पृष्ठ बावन। अभ्यास 26 नियम 109 से 110 शब्दकोश 625 प्लस 25 बराबर 650 व्याकरण। कोष्ठक में क, इसके नीचे लकीर है, कर्तृ, करने वाला, हर्तृ, चुराने वाला, नाशक, धर्तृ, धारक, श्रोतृ, सुनने वाला, वक्तृ, बोलने वाला, नप्तृ, नाती, सवित्री, सूर्य, प्रेरक, अध्येत्री, पढ़ने वाला, गंत्री, जाने वाला, दृष्टि, दर्शक, त्वष्ट्र, बढ़ई, धातु, एक ब्रह्मा, दो धारक, विधात्री, एक ईश्वर, दो कर्ता, नेत्री, एक नेता, दो ले जाने वाला, निर्मात्री, बनाने वाला, दात्री, देने वाला, द्वेषट् द्वेषकर्ता, स्तोतृ स्तुतिकर्ता, ज्ञातृ जानने वाला, भोक्तृ एक खाने वाला, दो उपभोगकर्ता। पाठः पाठ, लेखः लेख, ग्रंथः ग्रंथ, भारः बोझ, चौबीस। कोष्ठक में ख, इसके नीचे लकीर है, रुत, रोना, एक। सूचना क। कर्तृ से भोक्तृ कर्तृवत, पाठ से भार रामवत। व्याकरण, कर्तृ, रुद, कर्मवाच्य, भाववाच्य, तुदादिगण। एक, कर्तृ शब्द के पूरे रूप स्मरण करो। देखो शब्द संख्या पाँच। दो रुद धातु के दसों लकारों के पूरे रूप स्मरण करो। देखो धातु संख्या तीस। नियम 109 ये नियम बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके आगे सितारे का चिन्ह लगा है। तुदादिभ्यः शह। तुदादिगण की धातुओं की विशेषता ये है कि धातु और प्रत्यय के बीच में अ, भवादिगण के तुल्य लगता है। भुवादिगण में धातु को गुण होता है, परंतु तुदादिगण में धातु को गुण सर्वथा नहीं होता। देखो अभ्यास पाँच, पचास, इक्यावन। जैसे लिखति, तुदति, मिलति, क्षिपति, दिशति। कर्मवाच्य और भाववाच्य, नियम 110 ये नियम भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसके आगे भी स्टार का चिन्ह लगा है। क, संस्कृत में तीन वाच्य होते हैं, एक कर्तृवाच्य, दो कर्मवाच्य, तीन भाववाच्य। सकर्मक, कर्मयुक्त धातुओं के दो वाच्यों में रूप होते हैं, एक कर्तृवाच्य, दो कर्मवाच्य। अकर्मक कर्म रहित धातुओं के रूप कर्तृवाच्य और भाववाच्य में ही होते हैं, कर्मवाच्य में नहीं। अकर्मक की साधारणतया पहचान यह है कि जिसमें किम, किसको, क्या का प्रश्न नहीं उठता। एक, कर्तृवाच्य में कर्ता मुख्य होता है, क्रिया कर्ता के अनुसार चलती है, कर्ता में प्रथमा और कर्म में द्वितीय। दो, कर्मवाच्य में कर्म मुख्य होता है, कर्म के अनुसार ही क्रिया का पुरुष, वचन और लिंग होगा। कर्ता के अनुसार कुछ नहीं। कर्मवाच्य की पहचान है कर्ता में तृतीया, कर्म में प्रथमा, क्रिया कर्म के अनुसार। तीन, भाववाच्य में कर्ता में तृतीया कर्म होगा ही नहीं, क्रिया में प्रथम पुरुष का एक वचन होगा।
ख, सार्वधातु के यक। कर्मवाच्य और भाववाच्य में सार्वधातुक लकारों, अर्थात लट, लोट, लंग, विधिलिंग में धातु और प्रत्यय के बीच में य लग जाता है। धातु का रूप सदा आत्मने पद में ही चलता है। धातु चाहे किसी पद की हो, लिरिट में यह नहीं लगेगा। धातु के साथ यह लगाकर धातु के रूप सेव धातु के तुल्य होंगे या युद्ध के तुल्य। धातु संख्या चवालीस। लिरिट में इष्यते या सियते आदि। गम गम्यते, गम्यताम, अगम्यत, गमियेत, गमिष्यते। पृष्ठ तरेपन। कर्तृशब्द रुद्धातु कर्मवाच्य, भाववाच्य, तुदादिगण, अभ्यास 26 एक, उदाहरण वाक्य। एक, मेरे द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है, मया पुस्तकम पठ्यते। दो, मया, त्वया, युष्याभिः, अस्माभिः, तेन, तः वा गृहं गम्यते। तीन, मया फलं खाद्यते, मया फले खाद्येते, मया फलानि खाद्यन्ते। चार, जनकेन बालः दृश्यते, बालौ दृश्येते, बालाः दृश्यन्ते। पाँच, तेन अत्र भूयते। छः पुस्तकस्य कर्त्रा लेखो लिख्यते। श्रोत्रा हस्यते, गन्त्रा ग्रामो गम्यते, अध्येतृभिः पाठाः पठ्यन्ते। नप्त्रा भोजनं पच्येत्, सवित्रा भास्येत्, दृष्टृभिः छात्राः दृश्यन्ते, त्वष्ट्रा धात्रा विधात्रा च जगत् रच्यते। नेत्रा जनः नियन्तां स्तोतृभिः, ज्ञातृभिश्च दाता सेव्यते, द्वेष्टा त्यज्यते, भोक्तृभिः भोजनं पच्यते, खाद्यते च। सात, बालकः उच्चैः रोदिति, अरोदीत, रोदितु, रुद्यात्, रोदिष्यति वा। आठ, बालकेन उच्चैः रुद्यते, अरुद्यत, रुद्यतां, रुद्येत, रुदिष्यते व। दो, संस्कृत बनाओ। क, एक, तेरे द्वारा, मेरे द्वारा और उनके द्वारा हंसा जाता है। दो, पुस्तक के कर्ता द्वारा ग्रंथ पढ़ा जाता है। तीन, धन के हर्ता द्वारा धन ले जाया जाता है। चार, भार के धारणकर्ता द्वारा भार यहाँ लाया जाता है। पाँच, श्रोताओं के द्वारा हंसा जाता है। छह, वक्ता के द्वारा भाषण दिया जाता है। भाष। ख, सात, नाती के द्वारा गुरु की सेवा की जावे। आठ, सूर्य के द्वारा तपा जाए, तप। नौ, अध्येता के द्वारा तीन ग्रंथ पढ़े जाएँ। दस, गाँवों को जाने वालों के द्वारा गाँवों को जाया जावे। ग्यारह, दर्शक के द्वारा दो छात्र देखे जाएँ।
ग। बारह, नगर में बढ़ई, नेता, दानी, दर्शक, श्रोता, द्वेषकर्ता, निर्माता, स्तुतिकर्ता, उपभोगकर्ता, ज्ञाता और पढ़ने वाले सभी लोग रहते हैं। घ। तेरह, बालिका रोती है। चौदह, तू रोता है। पंद्रह, मैं रोता हूँ। सोलह, वह रोवे। सत्रह, तू रो। अठारह, मैं ना रोऊं। उन्नीस, बालक रोया। बीस, तू रोया। इक्कीस, मैं नहीं रोया। बाईस, वह रोएगा। तेईस, तू भी रोएगा। चौबीस, मैं नहीं रोऊँगा। तीन, अशुद्ध वाक्य एक, त्वया मया तह हस्यन्ते। शुद्ध वाक्य है, त्वया मया तह हस्यते। नियम 110 क। अशुद्ध वाक्य दो, पुस्तकस्य कर्ता ग्रंथम लिख्यन्ते। शुद्ध वाक्य, पुस्तकस्य कर्ता ग्रंथः लिख्यते। नियम 110 क। अशुद्ध वाक्य तीन, ग्रामान गंत्रा ग्रामं गच्छेयुः। शुद्ध वाक्य ग्रामान गंतृभिः ग्रामः गम्येरन्। नियम 110 क ख। अशुद्ध वाक्य चार, रोदति रोदामि रोदेत रोद। शुद्ध वाक्य है रोदिति रोदिमि रुद्यात रुदिः। नियम धातु रूप। चार, अभ्यास क। दो क को लोट, लंग, विधिलिंग और लिरिट में बदलो। ख, दो ख को लट, लंग और लिरिट में बदलो। ग, दो घ को बहुवचन बनाओ। घ, रुद धातु के दसों लकारों में रूप बताओ। अंग, इन शब्दों के पूरे रूप लिखो। कर्तृ, हर्तृ, श्रोतृ, वक्तृ, अध्येतृ, गंतृ, नेतृ, दातृ, ज्ञातृ, भोक्तृ। च, तुदादिगण की विशेषता बताओ। छ, कर्मवाच्य और भाववाच्य में कर्तृवाच्य से क्या अंतर होता है? दस उदाहरण देकर समझाओ। ज, इन धातुओं के कर्मवाच्य में दसों लकारों में रूप बनाओ। पठ, सेव, नम, गम, नी, भाष। और पाँच वाक्य बनाओ। पठ्यते, संवयते, गम्यते।